चलो समझ दिया अभियास 1.5 दा एक बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक इस देविच स्वाल नंबर 5 सानू कैरे है कि हेट लेखियां दे हरां दा परमेई करण करो ते पहली संख्या सानू दती हो यह एक बटे वर्गमूल साथ उन एस संख्या दे विच हर है साथ कोल वर्गमूल साथ प्रशन ने कैरे हरां दा परमेई करण करो परमेई करण दा मतलब होया हर दे विच अपरी मेई संख्या नई होने चाहिए दी तासी किसे वित्रां करके एस संख्या दे हार देविच्यों अपरी में संख्या नूँ खतम करना हैं एसे किर्याविदी नों असी हार्दा परमेई करन केनेया ताँ देखे फिर असी एक बटे वर्गमूल सात देवेच्च हार्दा परमेई करन केस तरां करांगे मैं जे वर्गमूल सात नू वर्गमूल सात नल गुणा करां तो तो अनुसारा नुँ पता ए बंड जोगा वर्गमूल उननजा तो उननजा दा वर्गमूल सात हुंदा मतलब हार देविच्च वर्गमूल खतम हो जेगा पर हुन तुसी सोचोगे असी अपने कोलों के से संख्या दी गुणा के इस तरह कर सकते हैं तो इदेले मैं एक ट्रिक लगावाँगा देखो हर देविच मैं वर्गमूल सात पाया आंश देविच वी मैं वर्गमूल सात लेख देआँगा एस तरा करन लाल चीड़ी आ संख्या बनुगी वर्गमूल साथ बटे वर्गमूल साथ इस नू से 1 सोच साक दे क्योंकि वर्गमूल साथ नाल वर्गमूल साथ कैंसल होगा ता साड़कोले आऊँगा एक ते असी जे एक बटे वर्गमूल साथ नू एक नाल गुणा करिए ता एस संख्या ते कोई फर्क नी पहुगा न बस एसी गुण दी वर्तो करके असी एक बटे वर्गमूल साथ दे ह अप्स देखो हर्दे विच फिर साधे कोल परिमे संख्या बाण गई एसे नूँ असी हारदा पर मेई करण करना केनने चलो दुज्जा स्वाल देख देयां दुज्जे प्रशन देविच सानू संख्या देती है एक बटे वर्गमूल साथ माइनस वर्गमूल छे हुन एथे असी हारदा पर मेई करण किस तरह करागे देखो असी की करतेयां जेड़ी संख्या सानू देती हुन दिया उसते हारदे विच जिन्नीवी संख्या पई होवे असी ओस संख्या दे संयुगमी यानिके कॉंजुगेट नंबर ती गुणा हारदे विच कर देनने उन संयुगमी संख्या की हुन दिया तहेवी तुसी ते आंदेओ वर्गमूल 7 माइनस वर्गमूल 6 ता इसके संयुग मी संख्या होगी वर्गमूल 7 प्लस वर्गमूल 6 मतलब आंक ओही होंगे उना देवेच निशान असी उल्टा के लगा देआंगे जे प्रशंदे विच प्लास लिख्या हावे तासी आपने कोलो संयुगमी संख्या दे विच माइनस पा मांगे ते जे प्रशंदे विच माइनस लिख्या तासी संयुगमी संख्या प्लास पा के बना दे आगे जिन्नी संख्यासी हारदे वेच लिखी बिल्कुल सेम संख्यासी आंच दे वेच विफी लिख दमांगे नेस्तरा हुँन सीसनु स्वाँफ करता मांगे आश दी गुणा आश नाल होगी, मतलब इक दी गुणा वर्गमूल 7 प्लस वर्गमूल 6 ता साड़कोले आश दे विच्चा आजूगा वर्गमूल 7 प्लस वर्गमूल 7 क्योंगी एक नाल गुणा कीती तो सांख्यात कोई फरक निप्या हार दे विच देखो एस हाड़े कोल बनेगा under root 7 minus under root 6 गुण under root 7 plus under root 6 हुण सी इसनु अगे solve कार दिया आंशनु तासी अगे हाल नी कार साकदे एसनु एसे तरा लिखला निया वर्ग मूल 7 plus वर्ग मूल 6 हार दे विच देखो साड़े कोल फर्मूला बनता है a minus b एक ब्रैकट दे विच ते a plus b दूजे ब्रैकट दे विच ते सानु पता है यदी कीमत की हुन दिया a square minus b square तासी हार दे विच ब्रैकटान गुणाकार के लिखांगे वर्ग मूल 7 दा स्क्वेर minus वर्ग मूल 6 दा स्क्वेर क्योंकि a दी जगाते साथे कोल फिए वर्ग मूल 7 ते b दी जगाते साथे कोल पिए वर्ग मूल 6 दा a square minus b square नूमें लिख்या under root 7 दा स्क्वेर minus under root 6 दा स्क्वेर इसनु अग्य हाल कार दे या 16 वेंचक बनेगा वर्ग मूल 7 प्लस वर्ग मूल 6 बटे वर्ग मूल 7 द का झावगा 7 również वर्ग मूल 6 द सक्वेर का झे इसनो सी स्वाल्फ कार देन्या अंड़रूट 7 प्लस अंड़रूट 6 बटे 7 माइनस 6 साट वेंचक आया बटे एक दा मतला बस इसनु लिख साकते अंडरूट 7 प्लस अंडरूट 6 इत्थे वी तुसी आंसर लिख साकते या एक्स्प्रेशन नो तुसी वेंजक नू इसतरा लिखके वी आंसर लिख साकते व बस देखो साड़े कोले हार देविच परिमे संख्या आ गई इसनु उसी हार दा परमेई करण करने हैं एक होर सवाल देख दिया सानु संख्या देत्ती है एक बटे वर्गमूल 5 प्लस वर्गमूल 2 हुन एस्प्रेशन देविच असी हार दा परमेई करण करना तासी कीसे क्या सी? असी हार दी संयुगमी संख्या दी गुणा अंश ते हार दो माच करांगे हार दे विच साधे कोल संख्या है वर्गमूल 5 प्लस वर्गमूल 2 इस दी संयुगमी संख्या यानि के कॉंजुगेट नंबर होगा वर्गमूल 5 माइनस वर्गमूल 2 जड़ी संख्या हार दे विच लिखिये बेलकुल सेम टू सेम ओही संख्या असी आंश दे विच लिखते आंगे अते एस वियन जकन असी हाल करांगे आंश दी गुणा आंश नाल किती साधे कोल आगया वर्गमूल 5 माइनस वर्गमूल 2 ते हार दे विच सादे कोल फर्मूला बनुगा A square minus B square ते A दी जगा ते सादे कोल अंडरूट 5 ते B दी जगा ते सादे कोल अंडरूट 2 इसनो अग्गे स्वाल्व कर देया आंश दे विच कोई change निहागा ते हार दे विच सादे कोल आूगा 5 माइनस 2 इसनो उसी solve करके लिख सक देया अंडरूट 5 माइनस अंडरूट 2 बटे 3 देखो हर्दे विच परमेई संख्या बन गई इसनो उसी हर्दा परमेई करण के नेया चोथे पाग विच देख देया सनु केड़ी संख्या देती है सनु केहा गया एक बटे वर्गमूल 7 माइनस 2 दे हर्दा परमेई करण करो ता उन हर्दे विच जड़ी संख्या है इस देख संख्या देगोणा आसी इदे नाल करांगे ता इस आठे कोले बनूगा अंडरूट 7 प्लस 2 ता जड़ी संख्या सी हर्दे विच लिखे बिल्कूल सेम टू सेम संख्या सी आंश दे विच लिख देनी है तेस विएन जकनू हाल कार देना आँश हंड़ी गुणा आंश नाल साठे कोले आया वर्गमूल 7 प्लस 2 तो हर्दी गुना हरनाल, a-b, गुना a+,b ए साड़ेकोले बनेऊगा, a10 स्क्वेर मतलब वर्ग मुल 7 दा स्क्वेर, मैंनस b दा स्क्वेर मतलब 2 दा स्क्वेर, इसनु हाल कारलान्या, आश्षदे विच फेर कोई फरक नी होगा हर्दे विच वर्गमूल शाथ स्कोर साड़ेको लिआवगा 7 ते 20 स्कोर साड़ेको लिआवगा 4, तो इस साड़ेकोल सौल्ब करके बनगया वर्गमूल 7 प्लस 2 बटे 3 हर्दे विच आगई परिमे संख्या इस तरह आसी हार्दा परमेई करण कर लिया मैंनों उमीद है कि हार्दा परमेई करण करन देन आल से बंदत प्रशन तो अन्नों समझा गए होंगे तेंक यू